अलवर में एसपी के निर्देश पर कोतवाली पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया और उनके कब्जे से तेरह लाख पचास हजार पांच सौ तीस रुपए बरामद किए। दोनों गिरफ्तार आरोपी गुजरात के रहने वाले हैं और ट्रेन से अलवर पहुंचे, जहां स्टेशन रोड पर जाट हॉस्टल के पास नाकाबंदी के दौरान दोनों की तलाशी में पैसे बरामद किए गए। इसके बाद पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। इस दौरान फर्स्ट इंडिया से एसपी आनंद शर्मा से खास बातचीत के दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए सर।
विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अलवर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए करीब साढ़े तेरह लाख रुपए नकद जब्त किए हैं। हमारे साथ अलवर पुलिस अधीक्षक आनंद शर्मा हैं। सर, ये लोग कहाँ से लाए, कितना पैसा जब्त हुआ है?
देखिए, तेरह लाख पचास हज़ार रुपये कैश जब्त हुआ है और ये दोनों व्यक्ति गुजरात के रहने वाले हैं और ये ज़रिए ट्रेन ये पैसा अलवर में लाए थे। इस तरह की हमें इनपुट था कि इस तरह का कोई पैसा आ रहा है, तो हमने फिर इनको मॉनिटर किया, फिर इनका पीछा किया और पीछे करने के दौरान नाकाबंदी में जो यहाँ जाट हॉस्टल के सामने सड़क है, वहाँ से हमने इन दोनों को पकड़ा और इनके पास ये पैसा बरामद हुआ।
क्या सर कोई पॉलिटिकल पार्टीज को इनका कोई संबंध है, कोई प्रत्याशी से है?
नहीं, अभी तक ऐसी कोई तथ्य सामने नहीं आया कि ये किसी प्रत्याशी या पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड है। अभी तो प्राइमरी इस पैसे को जब्त किया गया है, चूँकि 10 लाख से ऊपर का अमाउंट है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को भी सूचित किया गया है। आगे अब उनकी और हमारी तफ्तीश से ये पैसे की पूरी ट्रेल क्लियर हो सकेगी।
दोनों लोग क्या काम कर सकते हैं, क-, करते हैं सर? दो लोग हैं, गुजरात के रहने वाले हैं, पर कोई काम करते होंगे, उस काम के सिलसिले में कोई नकदी या हवाला के जरिए आपने कहा था?
नहीं, अभी इन्होंने कोई जवाब दिया ही नहीं संतोषप्रद, तो चूंकि अभी अभी की बात है, अभी एक बार इनको जब ढंग से पूछताछ करेंगे गहनता से, इनके पीछे के लिंकेजेस और क्या है, तब इस बारे में कुछ क्लैरिटी हो पाएगी।
इसके अलावा और कोई संभावना ऐसी है कि इस बॉर्डर का इलाका है, यहाँ से कोई और रास्ते से कहीं गुजर रहा हो कोई पैसा कहीं?
ये देखिए, बिल्कुल इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि हो सकता है ये पैसा अलवर के लिए ना हो, ये दिल्ली जा रहा हो, हरियाणा जा रहा हो, बट आया तो है, तो एक बार इसकी पूरी ट्रेल को क्लियर करना आवश्यक है क्योंकि चुनावों का समय है।
पर ट्रेन से यहीं उतरे लोग अलवर स्टेशन।
पर हाँ, ट्रेन से अलवर उतरे, ये बात है। अगर कहीं और जाना होता तो इसकी संभावना कम थी कि ये ट्रेन से यहाँ उतरते।
पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है, जांच कर रही है कि आखिर ये पैसा किसका था, क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी का है, कोई प्रत्याशी का है या कोई और बिजनेस में हवाला के जरिए किसी के यहाँ पहुंचाया जा रहा था। Ashwini Yadav, first India news, Alwar.